Hello everyone, welcome back to the channel. आज की वीडियो में हम Document Scanner एप्लीकेशन पे काम करने वाले हैं और इसमें हम ML Kit document scanner dependency का इस्तेमाल करेंगे जो कि गूगल की तरफ से प्रोवाइड कराया गया है। इसके जो भी कोड हैं वो आपको गिटहब पे यहाँ पे मिल जाएंगे और इसका ये बेसिक वर्जन है जो मैं इस वीडियो में आपको समझाने जा रहा हूँ। अगर इससे एडवांस वर्जन चाहिए आपको इस वीडियो का तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं और उसमें सब कुछ मैं बहुत ही ब्रीफ में और जो जो चीज़ हम इसमें इम्प्लीमेंट करने वाले हैं इसका नेक्स्ट लेवल हम उस वीडियो में इम्प्लीमेंट करेंगे। और अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ कि ये जो एप्लीकेशन हम बनाने वाले हैं ये कैसे काम करता है।
ओके, तो मैंने ये एप्लीकेशन ओपन कर लिया है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैनुअल और ऑटो कैप्चर का दो ऑप्शन दिया गया है। अभी मैंने इसको मैनुअल पे रखा है और पहले मैनुअल को समझ लेते हैं कैसे काम करता है, फिर ऑटो कैप्चर को भी हम देख लेंगे। तो जैसे मान लो कि यहाँ पे मैं यहाँ पे एक आधार कार्ड का वो ओपन किया है मैंने, ठीक है। अभी इसको लग रहा है कि ये पूरा डॉक्यूमेंट है, तो अगर आप बैक करोगे तो देखो ये कितना एक्यूरेट वो कर रहा है, डिटेक्ट कर रहा है। अगर मैं इसको लैंडस्केप करता हूँ और थोड़ा और पास में लेके जाऊँगा तो आप देख सकते हो, क्योंकि अभी ये बीटा वर्जन में है तो और इसको एक्यूरेट वो लोग करेंगे। आइए दूसरे डॉक्यूमेंट पे भी हम देख लेते हैं। एक और आधार कार्ड का है, यहाँ पे भी बहुत ही बेहतरीन आ रहा है। और अगर पैन कार्ड पे करें तो पैन कार्ड का भी आप देख सकते हैं कि कितना सही ये कैप्चर करके दे रहा है, ठीक है। तो मैनुअल पे, अगर मैनुअल पे मैं क्या करता हूँ कि क्लिक करूँगा तो खुद से फ़ोटो ले सकता हूँ मैं, ओके। बाकी ये क्या करेगा, अगर ऑटो पे मैं रखता हूँ, ऑटो पे क्या करेगा कि ये देखेगा और जैसे इसको एक्यूरेट रिजल्ट मिलेगा ना तो ये कैप्चर करके मेरे को नेक्स्ट स्क्रीन पे जो है सेंड कर देगा, ठीक है। नहीं तो अगर अगर मान लीजिए नहीं कैप्चर कर रहा है, अगर आपको लग रहा है तो आप भी इसको क्लिक करके और वो कर सकते हो, ठीक है। तो जैसे इसको लगा कि अभी एक्यूरेट इसको रिजल्ट मिल गया तो इसने क्या किया कि इसको यहाँ पे कैप्चर करके नेक्स्ट स्क्रीन पे भेज दिया। यहाँ पे आप क्या कर सकते हो कि जैसे क्रॉप कर सकते हो इमेजेस को, ठीक है। और क्रॉप करने के बाद से यहाँ पे बैक आके और जैसे मान लो अप्लाई कर देता हूँ मैं, और यहाँ पे फ़िल्टर्स भी है, फ़िल्टर में आप ऑटो करोगे अपने अकॉर्डिंग, ये जो भी कलर ऑप्टिमाइजेशन है उसको कर देगा। अगर कलर करते हो तब भी ये अपने आप करेगा, और ग्रे स्केल करते हो तो इसको ब्लैक एंड वाइट में कर देगा, ठीक है। तो अगर क्लीन पे करते हो तो इसकी शार्पनेस और ये बढ़ा देगा, यहाँ पे अप्लाई करोगे। और अगर रीटेक करना है आपको तो रीटेक का भी ऑप्शन दिया है, यही इमेज दोबारा से आप क्लिक कर सकते हो। अब मैं रीटेक पे क्लिक करता हूँ और मैं क्या करूँगा इस बार कि इसको एकदम पास में ले जाके और उसके बाद से थोड़ी देर होल्ड करूँगा इसको। तो देखो अभी इसने क्या किया कि केवल पैन कार्ड का जो फोटो था उसने इसको आ, मतलब कैप्चर किया है, ठीक है। तो यहाँ पे एक और चीज़ है कि दो यहाँ पे प्लस का ऑप्शन आप देख सकते हो। अगर ये वाले प्लस पे आप क्लिक करोगे तो एक और आप क्या कर सकते हो कि फ़ोटो क्लिक कर सकते हो यहाँ पे, ठीक है। और जैसे ही एक्यूरेट रिजल्ट इसको मिलेगा तो ये क्या करेगा कि उसको कैप्चर करके और नेक्स्ट, नेक्स्ट स्क्रीन पे जाने देगा, ठीक है। तो अब आप देख सकते हो यहाँ पे दो हो गया है, ठीक है। और ये जो चीज़ है ना यहाँ पे, अ, कितने पेजेस रखने हैं, तो ये मैं आगे बताऊंगा कि कैसे सेट करना है। आप जितने पेजेस चाहो उतने रख सकते हो, ओके। और यहाँ पे डन करते ही आप, आपको मिलेगा इमेज यू आर आई और पेज काउंट सारा कुछ उधर मिलेगा ऑन एक्टिविटी रिजल्ट पे, जो कि आगे हम देखने वाले हैं। और उसके बाद से आप उसको जैसा यूज़ में लेना चाहो आप ले सकते हो।
तो चलिए अब इसको इम्प्लीमेंट करके हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले आपको बिल्ड डॉट ग्रेडल में आपको ये डिपेंडेंसी ऐड कर लेनी है। अभी ये बीटा वर्जन में, ओके। ये ऐड करने के बाद आपको सिंक कर लेना है। करने के बाद से आपको क्या करना है कि ये देखिए G M S document scanning dot get client option, तो इसको क्या करना है ना कि आपको scanner का एक इंस्टेंस यहाँ पे क्रिएट कर लेना है और एक ऑप्शन क्रिएट करना है। ये होगा G M S document scanner option, और इसमें आपको बताना है कि कौन-कौन से टाइप को आपको, कौन-कौन से टाइप का डॉक्यूमेंट आपको स्कैन करना है, और यहाँ पे पेज लिमिट आपको सेट कर देना है। उसके बाद से यहाँ पे डॉक्यूमेंट स्कैन मोड आपको सेट करना है। करने के बाद से यहाँ पे बिल्ड कर देंगे, इसको आपको इसके अंदर पास कर देना है। और उसके बाद से, अ, एक, अ, रजिस्टर फॉर एक्टिविटी, मतलब पहले एक्टिविटी फॉर रिजल्ट होता था जिसमें कि क्या होता था कि जब भी हम, अ, कैमरा से कोई भी फ़ोटो लेते थे, क्लिक करते थे तो वो हमको उधर मिलता था उसका यू आर आई. ये भी वैसा ही है, ये, ये लेटेस्ट कोड है और अभी हम लोग ऐसे वही सेम ऑपरेशन ऐसे परफॉर्म करते हैं। तो ये आपको क्या करना है ना कि एक लॉन्चर यहाँ पे क्रिएट कर लेना है। तो इसमें आपको जो भी इमेजेस है ना उसका यू आर आई यहाँ पे मिल जाएगा, या फिर अगर मान लीजिए कि आपने पी डी एफ लिया है तो वो पी डी एफ की यू आर आई प्लस उसका पेज काउंट यहाँ पे आपको मिल जाएगा। जब इतना आप कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि scanner को स्टार्ट कर देना है, ठीक है। तो scanner dot get start scan int करेंगे ना और इस, इसके अंदर आपको एक्टिविटी का कॉन्टेक्स्ट पास कर देना है। और फिर जब आ, यहाँ पे dot add on success listener आपको यहाँ पे पास कर देना है। तो क्या होगा ना कि जब ये स्टार्ट हो जाएगा ना तो सक्सेस लिसनर पास हो जाएगा, और पास होगा तो ये जो, आ, लॉन्चर है ये लॉन्च हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद से जो भी, जो भी चीज़ें आप क्लिक करेंगे तो वो आपको क्या इधर मिलता रहेगा, ओके। तो ये था आज के वीडियो में पूरा, और उम्मीद है आपको कि पसंद आया होगा। तो ये बेसिक वर्जन है इस, अ, document scanner एप्लीकेशन का। अगर इससे भी एडवांस लेवल का चाहिए, मतलब कि जो भी इन्होंने चीज़ें उसके अंदर प्रोवाइड करी गई है, अ, जो अभी आपने वीडियो में देखा, वो सब आप अपना मैनुअल चाहते हैं कि सब पे आपका अपना मैनुअल कंट्रोल हो, तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, इसका एडवांस वर्जन भी हम लोग बना देंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जब भी लेटेस्ट वीडियो मैं डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे।